श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। आप सभी लोगों पर भगवान भोलेनाथ माँ पर पार्वती की कृपा सदैव बरसती रहे। भगवान श्रावण मास की शिव महापुराण की कथा का यह दसवां अध्याय है। भगवान भोलेनाथ की अति रमणीक पावन पवित्र भवसागर से तारने वाली कथा प्रस्तुत है। व्यास जी के शिष्य श्री सूत जी कहते हैं कि यह इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ की ध्यान पूजा तथा उत्तम पार्थिव लिंग का पूजन करके गुरु के द्वारा दिए हुए पंचाक्षर मंत्र का या स्वयं ही विधि पूर्वक जप करना चाहिए। हे विद्वानों, विद्वान पुरुष को चाहिए कि वह देवेश्वर शिव को प्राप्त करके नाना प्रकार की स्तुतियों द्वारा उनका स्तवन करे। इसके पश्चात अंजलि में अक्षत और फूल लेकर उत्तम भक्ति भाव से निम्नांकित मंत्रों को पढ़ते हुए और प्रेम पूर्वक प्रसन्नता के साथ भगवान शंकर से इस प्रकार प्रार्थना करें। हे महेश्वर, सबको सुख देने वाले कृपा निधान भूतनाथ शिव, मैं आपका हूँ। आपके गुणों में ही मेरे प्राण बसते हैं अथवा आपके गुण ही मेरे प्राण, मेरे जीवन सर्वस्व हैं। मेरा चित्त सदा आपके ही चिंतन में लगा हुआ है। इस, यह जानकर मुझ पर प्रसन्न होइए, कृपा कीजिए शंकर शिव भोलेनाथ। मैं अनजान में अथवा जानबूझकर यदि आपका जप और पूजन आदि किया हो तो आपकी कृपा से वह सफल हो जाए। गौरीनाथ, मैं आधुनिक युग का महान पापी हूँ, पतित हूँ और आप सदा से ही परम महान पतित पावन हैं। इस बात का विचार करके आप जैसा चाहें वैसा करें। हे महादेव, हे सदाशिव, वेदों, पुराणों, नाना प्रकार के शास्त्रीय सिद्धांतों और विभिन्न महर्षियों ने भी अब तक आपको पूर्ण रूप से नहीं जान पाया है, फिर मैं कैसे जान सकता हूँ? हे महेश्वर, मैं जैसा हूँ वैसा ही उसी रूप में संपूर्ण भाव से आपका हूँ, आपके आश्रित हूँ, इसलिए आपसे रक्षा पाने के योग्य हूँ। हे पर हे परमेश्वर, हे महेश्वर, आप मुझ पर प्रसन्न होइए। मुनि इस प्रकार से सूत जी कहते हैं कि इस प्रकार से जो है भगवान भोलेनाथ की प्रार्थना करके हाथ में लिए हुए अक्षत और पुष्प को भगवान शिव के ऊपर जो है भक्ति भाव से विधि पूर्वक साष्टांग प्रणाम करके चढ़ाना चाहिए। इसके बाद शुद्ध बुद्धि वाला उपासक शास्त्रों तो विधि से इष्ट देव की परिक्रमा करके फिर श्रद्धापूर्वक स्तुतियों द्वारा देवेश्वर शिव की स्तुति करे। इसके बाद भगवान भोलेनाथ की उच्च स्वर से पवित्र एवं विनीत चित्त वाला साधक भगवान को प्रणाम करे। फिर आदर पूर्वक उनके उन, उनको पूजन स्मरण करके विधि पूर्वक पूजन करके भगवान उनको जो है विसर्जन करे। मुनिवर, इस प्रकार विधि पूर्वक पार्थिव पूजा बताई गई है। वह भोग और मोक्ष दोनों को देने वाली तथा भगवान शिव के भक्ति भाव को बढ़ाने वाली है। सूत जी कहते हैं कि हे महर्षियों, पार्थिव लिंग की पूजा कोटि कोटि यज्ञों का फल देने वाली है। कलयुग में लोगों के लिए शिवलिंग पूजा जैसा श्रेष्ठ दिखाई दिखाई देता है, वैसा दूसरा कोई साधन नहीं है। यह समस्त शास्त्रों का निश्चित सिद्धांत है। शिवलिंग भोग और मोक्ष दोनों को देने वाला है। लिंग तीन प्रकार के कहे गए हैं, उत्तम, मध्यम और अधम। जो चार अंगुल ऊँचा और देखने में सुंदर हो तथा वेदी से युक्त हो, वह शिवलिंग को शास्त्रज्ञ महर्षियों ने उत्तम कहा है। उससे आधा मध्यम और उससे आधा अधम माना गया है। इस तरह तीन प्रकार के शिवलिंग कहे गए हैं, जो उत्तरोत्तर में श्रेष्ठ हैं। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र अथवा विलोम शंकर कोई भी क्यों न हो, वह अपने अधिकार के अनुसार वैदिक अथवा तांत्रिक मंत्र से सदा आदर पूर्वक शिवलिंग की पूजा करें। ब्राह्मणों, महर्षियों, अधिक कहने से क्या लाभ? शिवलिंग का पूजन करने में स्त्रियों को तथा अन्य सब लोगों का भी बहुत अधिकार है। द्विजों के लिए वैदिक पद्धति से ही शिवलिंग की पूजा करना श्रेष्ठ है, परंतु अन्य लोगों के लिए वैदिक मार्ग से पूजा करने की सम्मति नहीं है। वेदज्ञ द्विजों को वैदिक मार्ग से ही पूजन करना चाहिए, अन्य मार्ग से नहीं। यह भगवान शिव का कथन है। दधीची और गौतम आदि के शाप से जिनका चित्त दग्ध हो गया है, उन उन द्विजों को वैदिक कर्म में श्रद्धा नहीं होती। जो मनुष्य वेदों तथा स्मृतियों में कहे हुए सत्कर्मों की अवहेलना करके दूसरे कर्म को करने लगते हैं, उसका मनोरथ कभी सिद्ध नहीं होता है। इस प्रकार विधि पूर्वक भगवान शंकर का नैवेद्य अंत पूजन करके उनकी त्रिभुवनमयी आठ मूर्तियों का भी वही पूजन करे। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, सूर्य, चंद्रमा तथा यजमान, ये भगवान शंकर की आठ मूर्तियाँ कही गई हैं। इन मूर्तियों के साथ साथ सर्व, भव, रुद्र, उग्र, भीम, ईश्वर, महादेव तथा पशुपति, इन नामों की भी अर्चना करे। इसके बाद चंदन, अक्षत और बिल्व पत्र लेकर वहीं ईशान आदि के क्रम से भगवान शिव के परिवार का उत्तम भक्ति भाव से पूजन करे। ईशान, नंदी, चंड, महाकाल, भृंगी, वृष, स्कंद, कपर्दीश्वर, सोम तथा शुक्र, ये दस शिव के परिवार हैं, जो क्रमशः ईशान आदि दसों दिशाओं में पूजनीय है। इसके पश्चात भगवान शिव के समक्ष वीरभद्र का और पीछे कीर्तिमुख का पूजन करके विधि पूर्वक ग्यारह रुद्रों की पूजा करे। इसके बाद पंचाक्षर मंत्र का जप करके शतरुद्री स्तोत्र का, नाना प्रकार की स्तुतियों का तथा शिव पंचांग का पाठ करे। इसके पश्चात परिक्रमा और नमस्कार करके शिवलिंग का विसर्जन करे। इस प्रकार मैंने शिव पूजन की संपूर्ण विधि का आदरपूर्वक वर्णन किया है, यह सूत जी कहते हैं। रात्रि में देव कार्य को सदा उत्तराभिमुख होकर ही करना चाहिए। इसी प्रकार शिव पूजन भी पवित्र भाव से सदा उत्तराभिमुख होकर ही करना उचित है। जहाँ शिवलिंग स्थापित हो उससे पूर्व दिशा का आश्रय लेकर नहीं बैठना या खड़ा होना चाहिए, क्योंकि वह दिशा भगवान शिव के आगे या सामने पड़ती है। शिवलिंग से उत्तरा, उत्तर दिशा में भी ना बैठे, क्योंकि उधर भगवान शंकर का वामांग है, जिसमें शक्ति स्वरूपा देवी उमा विराजमान है। पूजक को शिवलिंग से पश्चिम दिशा में भी नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि वह आराध्य देव पृष्ठभाग है, अतः अवशिष्ट दक्षिण दिशा ही ग्राह्य है, उसी का आश्रय लेना चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि जिस तरफ भगवान भोलेनाथ के पार्थिव लिंग का अर्घा हो, उसके ठीक अपोजिट साइड में बैठना चाहिए। तात्पर्य है कि शिवलिंग से दक्षिण दिशा में उत्तराभिमुख होकर बैठे और पूजा करे। विद्वान पुरुष को चाहिए कि वह भस्म का त्रिपुंड लगाकर, रुद्राक्ष की माला लेकर तथा बिल्वपत्र का संग्रह करके ही भगवान शिव की पूजा करे, इसके बिना नहीं। मुनिवरों, शिव पूजन आरंभ करते समय यदि भस्म ना मिले तो मिट्टी से भी मस्तक में त्रिपुंड अवश्य कर लेना चाहिए। ऋषि कहते हैं कि हे मुने, हमने पहले से यह बात सुन रखी है कि भगवान शिव का।